नेक्स्ट अब हम टाइप 3 के रेक्टिफिकेशन करने वाले हैं अभी तक हमने दो टाइप के रेक्टिफिकेशन सीख लिए नमबर वन एकाउंट मिस्टेक जिसमें कि एक नाम सही होता है और एक नाम गलत होता है एक नाम आपको कॉमन मिल जाता है आप उसे इग्नोर कर पाते हैं दूसरे होते हैं बुक मिस्टेक, सीरियस मिस्टेक और वो खुद भी गलत होते हैं और साथ में कनेक्टिड अकाउंट को भी गलत करते हैं और जब मिलने की बात आती तो दो-दो common मिल जाते हैं और नहीं मिलने की बात आती तो कुछ भी common नहीं मिलता अब आरते हैं तीसरी mistake तीसरी mistake जो है वो journal entry की mistake नहीं है totaling की mistake है आपने किसी account का total कम या ज्यादा कर दिया मतलब होना चाहिए था total कुछ आपने सरफ उसके total में गलती किया पहली बात हमारे accounts में total करने की क्या journal entry होती है हम transaction की तो journal entry करते हैं event की तो journal entry करते हैं total की journal entry नहीं करते हैं बस total करते हैं लेकिन उस total के अंदर गलती अगर हो जाए तो rectification के लिए journal entry की ज़रूरत पढ़ जाती है एक और चीज़ क्योंकि total की journal entry नहीं बनती है इसलिए इसके rectification तो पहुंचने के लिए जो working note हम बनाते हैं जिसमे हम क्या लिखते थे कि correct entry क्या होगी wrong entry क्या होगी या तो total आपने जो होना चीए उससे कम कर दिया होगा और या तो जो total होना चीए उससे ज़ादा कर दिया होगा अगर आपने total किया कम मतलब लाइक मैं कहता हो एक account में एक एक हजार पे की चार entry है तो इसका total कितना होना चीए 4,000 जल्द बाजी में हमने total कर दिया 5000 तो इसे बोलेंगे हमने total की mistake कर दी और इस situation को क्या बोलेंगे हम क्या कर दिया हमने overcast कर दिया ज्यादा कर दिया और same situation अगर मैं ले लूँ 1000 की चार entry है और इसका total मैं कर दूँ अगर 3000 4000 होने चाहिए मैंने क्या कर दिया तो क्या बोलेंगे क्या कर दिया undercast कर दिया और 4000 का 4000 कर दूँ तो फिर कोई mistake ही नहीं है फिर कोई rectification की जुड़ती नहीं है तो दो situation या तो over हो सकते है total ज्यादा या तो under कैसे इनको दूर करते हैं कैसे ठीक करते हैं पहली बार total की कोई general entry तो होती नहीं है आपको अगर इन्हें ठीक करने है तो यह correct wrong नहीं चाहिए मैं होती ही नहीं general entry तो correct wrong कैसे लिखे हम सिरफ यह देखेंगे कि over हो गया के under हो गया दो में से एक situation होगी अब बताओ यहां पे over हो गया तो इसमें मैं अब 1000 पे कही over हो है ना तो 1000 पे add करूँ या 1000 पे less कर दो less तो जब भी over हो जाएगा तो आपको उसमें account में minus करने है यह देखो over हो रखें तो मुझे क्या करना पड़ेगा minus और अगर यह situation है अंडर और रखें तो क्या करूँगा तो आपको विसर प्लस कर दो यही तो option होगी under हो गया कम किया है तो जोड़ दो उसमें over कर दिया तो थोड़ा सा निकाल लो अब आपको देखना है कि वह account जो है वो किसमें हुआ है कौन से account में कुछ account की तो nature आपको पहले से पता होती है कि यह वाला account है तो debit होगा या credit account का मतलब जो इसमें गलती हुई है वो debit में गलती हुई है या credit में जैसे मैं बोलू purchase अब आपको पता है purchase तो debit ही होता है तो उसके अंदर आपको nature बताने की जो तने purchase account debit है और मैं बोल दूँ कि अगर purchase ही है और वो under हो गया तो purchase तो कोई बात ही account आपका क्या होता है वो debit अब इसके अंदर ठीक कैसे करेंगे यह जा समझे ना कोई भी account अगर over चला गया है तो हमें इसका मतलब minus वाला effect rectification में डारने है ठीक है ना debit account कोई अगर by chance over चला गया है तो मुझे क्या करना है rectification में minus करना है और account में minus करने का क्या मतलब होता है अगर debit कोई account है और उसे minus करने तो क्या कर दो credit कर दो और अगर यहां पर मैं भर दूँ credit इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ मैं over काई एक और case लेता हूँ अगर यहां पर मैंने कर दिया credit और मैं कहूँ मुझे minus करने है तो बताओ minus करने के लिए उसे कहा भेज़ दूँगा मैं भाई debit हो जाँ मतलब अगर कोई भी account over चला गया है तो आपको उसको reverse side में show करना पड़ेगा ठीक है और under के case को भी discuss कर लेते हैं अगर under हो गया तो under होने का मतलब है उसके अंधर में plus कराने तो वह account अगर debit वाला है तो plus कराने के लिए अगर वो credit side है और मुझे उसमें plus कराने तो बताईए उसे कहां भी भीजूँगा तो मैं credit हो जब भी आप account की same side में entry डालोगे तो balance increase होगा कभी भी किसी भी account की same side में entry डालोगे तो balance increase हो जाएगा और उसके opposite side में entry डालोगे तो balance decrease हो जाएगा कोई भी account हो इससे कोई फरक ने पड़ता तो जब भी आपको over balance नजराय समझ लेना minus करने और minus करने के लिए आपको opposite side में entry डालने पड़ेगी और जब भी under total हो जाएगा तो मतलब आपको उसी balance को और बढ़ाने के लिए आपको उसकी same side में entry डालने पड़ेगी ठीक है समयाग है concept अच्छा एक बाँ बताओ अगर मैंने a account का total गलत किया उसमें 1000 फाल्तू कर दिये तो यह compulsory है कि कोई b account का भी total में गलत ही करूँगा और उसमें 1000 कम करूँगा ज़रूरी यह compulsory है total की mistake one sided error होती है total की mistake one sided error है अभी तक जो mistake हम कर रहे थे वो दो side error थे दो account पे असर ड़र था लेकिन total की mistake कभी both side error नहीं होती total की mistake हमेशा one sided error है इसलिए सिरफ एक ही नाम आपको general entry के अंदर डालने के लिए मिलेगा दो नाम नहीं मिलेंगे और rule यह रहेगा यह तो दूसरा नाम किसका होगा आप question की तुरू समझते है question number 11 मैं कराओंगा इस सारे के सारे concept को ठीक से समझाने के लिए इस पूरे question में सिर्फ undercast और overcast की mistake है और सबसे पहला transaction इसमें लिखा है A transaction जिसमें बुकारा जा रहे है sales book account का नाम बता दिया उन्हों sales book हम इसे sales account से represent कर लेंगे और बताओ sales के अंदर कौन से type के balance लिखे जाते है debit side के credit side के credit sales हमारी income create करती है इसमें balance हमेशा कौन सा होता है credit क्या हो गया या तो under हो गया हो गया तो over हो गया होगा दो ही mistake होगी क्या करें भई added short total हमने कम किया तो भई plus करना पड़ेगा under cast बैठें तो under होके बैठें under माने short chart है तो जो चीज short chart है उसमें क्या करेंगे plus करेंगे भई plus करना तो credit तो तभी plus होगा जब तुम से और credit कर दो same करोगे तो plus हो जाएगा minus करने तो पोजी कर दो सिरफ एक ही नाम आपको मिलेगा भाई sales तुझे credit में जाना पड़ेगा हम rectification बनाएंगे यहाँ पे लिखेंगे credit side में two sales account कितना amount को इसमें गिवन था 150 सिरफ credit में single sided error है total की mistake बहुत sad error नहीं है एक ही नाम चाहिए भी और एक नाम हमीं मिल गया है लेकिन ऐसी general entry हम छोड़ नहीं सकते ऐसी ध्यान से समय लेना इस गलती ने कहां असर डाला होगा जब तुम total गलत करते हो तो तुम्हारा try balance out हो जाते है out का मतलब यह नहीं कि clean board हो जाते है out होने का मतलब दोनों side का total same नहीं आता और अब तुमने undercast कर दिया तो एक side का total कुछ आ रहा होगा दूसरे side का total कुछ आ रहा होगा अगर मैं कहता हूँ कि यहाँ पर तुम्हारा total सत्तर हजार आ रहे तो यहाँ पर total 69,850 पर यह टक गया होगा क्यों क्यों क्योंकि credit side में तुमने 1500 पर कम लिखे देखो यह तो सर्थ 1500 पर कम लिखे तो यहाँ पर 70 और यहाँ पर 69,850 अगर यहाँ पर तुम्हारा total 80,000 है तो यहाँ पर total 79,850 पर जाके अटक गया होगा 1500 का difference आएगा क्यों 1500 का क्योंकि आपकी एंट्री में 1500 पर आपने sales में चढ़ा है नहीं total गलत कर दिया तो उस समय हमें क्या करना पड़ता है जब try balance बन जाते हैं और अगर वो टैली ना करें तो हम यहाँ पर थोड़ा सा account के नियमों का तो उलंगन नहीं कर सकते ना ऐसा तो try balance शो नहीं कर सकते जिसमें एक तरफ का total हो 80 और दूसरी तरफ का total 79,850 हम कहते हैं भाई अब क्या करें इसको लाना तो पड़ेगा जबलदस्ती करनी पड़ेगी 80,000 फोरन गलती मिल जाए तो आप उसी वक ठीक कर सकते हैं लेकिन अगर try balance तक बात चली गई तो बुक में record हो जाएगा यहाँ पर वही गलती हुई है suspense 150 पता ही नहीं चला mistake आ रही थी तर देट सुर्पे की तो हम उसे कहां बर देते हैं suspense में और फिर बठा दी जाते हैं जासूस इसकी खोच के लिए कि suspense क्यों आया वो जासूस कोई बाहर वाले नहीं तुम ही लोगो एक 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 एंटी को चेक करोगे और जिस दिन तुम्हें तुम्हारी गलती मिल जाएगी उस दिन इस suspense को हम उस mistake से ठीक कर देगे मिल गी गलती क्या किया था तुमने suspense को जब mistake create हुई थी क्रेडिट करके तुमने suspense को create कर दिया था यहा पे क्रेडिट सेड में मिस्टेक थी न तो तुमने suspense कहां पर खोड़ डाला होगा credit side में, अब गलती तुम्हें मिल गई है तो अब इसको बंद कर दो suspense को और अगर credit वाला account बंद करने है तो debit करना पड़े है और देखो तुम्हें आपको debit side में जगे खाली मिल रही है, यहाँ पे क्या भर देंगी हम यहाँ पे लिख देंगे जी suspense account debit 150 आगे से अब में यह कहानी नहीं सुनाओंगा जब भी हमारी एक single sided error होगा जब भी हमारा single sided error होगा दूसरी side में suspense account ही हमेशा भर दियत रहेगा बात समयागी है चलिए, अब आज़ाते हैं अगली mistake नेक्स्ट जो इसमें है B mistake उसमें लिख ए प्रियोडिकल टोटल औफ पर्चेज बुक अब वो कहरें जी पर्चेज बुक का टोटल पहले तुमुझे बताओ पर्चेज में ट्रांजक्शन डेबिट सेड में होते हैं के क्रेट सेड में डेबिट सेड में अब दो ही situation हो सकती या तो undercast हो जाएगा या तो overcast cast short फिर से undercast है मतलब टोटल कम हो गया है फ्लस कर ले भाई सेम होगा तभी फ्लस होगा माइनस के लिए opposite तो हम कहेंगे भाई पर्चेज ऐसा कर तू चला जा जा डेबिट सेड में हमारे TRAB LS के अंदर इसलिए क्या नाम लिख देंगे to suspense account rupees 50 और narration में भल देंगे पूरी बात और last लिख देंगे now rectified ठीक है यह आसान है इसमें बिना general entry के direct rectification हो जाएगा अगर over लिखा होता तो मैं minus करता तो मैं पर्चेज को कहां बेजेता credits है भाई purchase तू credit में चला तो debit में suspense आ जाता अगली entry C entry total of purchase return book purchase return जो balance purchase में होगा उसका opposite return में होगा और purchase में अगर debit है तो return में क्या होगा credit क्या हो गया भाई साफ साफ लिखे undercast हो गया तो plus करना पड़ेगा तो इसे कहां भेजेंगे भाई सेम होगा तभी plus होगा तो ये credit में जाएगा तो ये credit में जाएगा debit तो सुनसान रहे जाएगा क्योंकि single sided है तो हमें पहले सी पता है कोन आएगा debit में suspense हमारी entry बनेगी suspense account debit to purchase return कितने से rupees 300 और उसके बाद d entry जिसमें क्या लिक है sales return book added short sales return बताइए sales return में कौन से type का balance होगा जो sales में था उसका opposite होगा sales credit होती है तो return debit होगी ये भी short है मतलब क्या चल रही है undercast अब debit है undercast चल रही है plus करना पड़ेगा debit वाले को plus करने के लिए कहा दिखाना पड़ेगा debit में sales return तो debit में आ जाएगा यहाँ पर लिखेंगे sales return account debit में कितना 200 credit में तो कुछ भी नहीं आ पाएगा क्योंकि single seller है तो कौन सा आला नाम लिखेंगे suspense account भर देंगे rupees 200 और narration लिखेंगे being sales return book undercast rupees 200 now rectify ठीक है एक इसमें over का भी कर लेता हूँ अगला कोशन कर देखोगे तो इसमें 12th की A entry इसी में add कर रहो हूँ है सिर्फ एक दो entry 12th की कर लेते हैं जिससे की over का concept आ रहे है इसमें under ही थे सारी आगे लिखे है return inward book overcast return inward sales return ही होती है अब कह रहा है कि sales return 12th का आई क्या हो गई है होती तो debit है लेकिन अब क्या चली गई है over हो गई है over में तो minus करना था तो भाई तू debit था तुझे minus करना है तो कहा जाना पड़ेगा तुझे credit में अब भी देखो sales return उपर था under थी तो plus करना था debit क्या अब यही sales return क्या होगी है अब क्या होगी entry credit में पहुंच जाएगा sales return कितने से rupees 210 और debit रहा गया खाली तो हाँ पर क्या लिखेंगे suspense account rupees 210 इस तरह के सारे के सारी entry चलती रहेंगी complete time कुछ घर खंगी mnie कुछ कुछ क कुछ जरा हम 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 और से और से युद भल